हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलें।
नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे। बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप लोग इस समय लाइव और रोज लाइव इस समय हम आते हैं कुछ नई जानकारी के साथ, कुछ यूनिक जानकारी के साथ। आज उसी कड़ी में हम आपको बताएंगे आपकी कुंडली के एक ऐसे प्लैनेट के विषय में जो आपको बार-बार कुछ गलत करने के लिए उकसाता है, जो कहता है कि अब ये काम करो। ये एक बड़ा भारी भरकम सा विषय है कि किसी से गलती रिपीट क्यों होती है। मित्रों, अगर आपकी कुंडली में पीड़ित शनि का प्रभाव प्रबलता के साथ एक्टिवेट हो जाए तो आप जानबूझकर बार-बार एक गलती को रिपीट करते हैं। मैंने अपने शोध में जो पाया है, शनि की पीड़ा को बढ़ाने में सबसे ज़्यादा मंगल और चंद्रमा का होता है। मंगल चंद्रमा से शनि का संबंध अगर किसी के भी जन्मांक में मिलेगा तो ऐसा इंसान, ऐसा व्यक्ति निश्चित रूप से बार-बार गलतियों को दोहरा करके अपनी ज़िंदगी को नरक बना लेता है, जैसे जुआरी, जैसे शराबी। जुआरी और शराबी की कुंडली में आप देखेंगे तो शनि, चंद्रमा और मंगल में संबंध आपको जरूर दिखाई देगा। जुआरी हारता जाता है, हारता जाता है, लेकिन फिर भी खेलता जाता है। महाभारत उदाहरण है। जुआ की ही then थी महाभारत हुआ, लाखों करोड़ों लोग मर गए, पृथ्वी रक्त रंजित हो गई। क्या उनके ग्रह नहीं थे? ग्रहों का प्रभाव तो सब पर होता है। जो मानव योनि में आया, जो इस मृत्यु लोक पर आया, जो जीव जन्म लिया उस पर, यही नहीं, निर्जीव वस्तुओं पर भी ग्रहों का प्रभाव होता है। ये फिजिक्स के द्वारा प्रूव्ड भी है। उसकी भी निश्चित आयु होती है, चाहे कुर्सी मेज हो या लाइट कैमरा हो, ये होना ही होना है। क्षय नियति है, क्षय नियति है।
ये बहुत गहरी चीज है, इसको समझ पाना हर किसी के वश में नहीं है। तो अगर चंद्रमा, मंगल और शनि में एक दूसरे के साथ किसी भी तरह का संबंध है तो इस प्रकार का दोष पैदा होता है कि जातक बार-बार रिपीट करता है गलती। अब चंद्रमा को परिमार्जित कैसे करें? चंद्रमा को ही एक अगर हम पकड़ लें तो शायद इस प्रकार के दोष रूपी दंश से बचने में काफी हद तक मदद मिल सकती है। चंद्रमा का प्रभाव आपकी कुंडली को डामाडोल कर देता है और है प्रबल प्लैनेट। देखिए, पवित्र जलों के आसपास का जो प्रभाव होता है वो चंद्रमा की सकारात्मक ऊर्जा को बल देता है। जो भी पवित्र ग्रह जलधाराएं हैं, जो हमारे भारतवर्ष की नदियां हैं, जिनमें गंगा नदी को सर्वोपरि माना गया है। अब कुंडली के चंद्र दोष को खत्म करना है तो कुछ ऐसे ही अवसर आपको प्रकृति दे देती है जिससे आप अपने जीवन में इस प्रकार के दोषों से मुक्ति पा सकें। ये प्रकृति ने दिया है, ये आपकी देन नहीं है, ये प्रकृति प्रदत्त ही है। इसलिए आगामी 13 जनवरी से 19 जनवरी के अवसर का लाभ लेना है तो जो नंबर्स चल रहे हैं उस पर आप कॉल कर लीजिएगा और चंद्रजनित दोषों से मुक्ति का एक रास्ता लेने आ जाइएगा। तारीफ ये कि ना आ पाने की सूरत में भी आप इसका लाभ ले सकते हैं। सारी जानकारियाँ आपको प्राप्त होंगी। थोड़ा धैर्य रखिएगा और कोशिश करिएगा कि टाइम से आप रिजर्वेशन वगैरह करा लें अपने बच्चों के साथ जो भी आना चाहते हैं, और एक बार चंद्र शनि मंगल को बैलेंस करके देखा जाएगा। Thank you so much. बहुत सारे और भी कार्यक्रम हमने किया है जिस पर आप लोग ध्यान दे करके और इस प्रकार के दोषों से मुक्ति का उपाय कर सकते हैं। Thanks a lot. मिल सकते हैं आप हमसे आगामी पुणे और मुंबई का विजिट का डेट डिसाइड हो गया है, तो आप वहाँ पर भी हमसे मिल करके कल्चर वैली के बारे में या कुंभ के बारे में भी जानकारी ले सकते हैं और कुंडली जनित दोषों को दूर करने का प्रयास कर सकते हैं। Thank you so much. हर रोज़ मिलते हैं इसी समय पर लाइव। नमस्कार।